नमस्कार मैं हूँ रोहित कुमार और आप देख रहे हैं न्यूज फोर्डेशन आज हम एक बड़ी खबर के साथ आपके बीच पहुँचे हैं तेसल खबर उस बात को लिकर के जिसने पूरे बिहार को एक जमाने में सन कर दिया था सिवान का तेजाब कार्ण मुहमद शहबुद्दीन ने दो भाईयों को रंगदारी ना देनी के वज़े में जिस तरीके से तिजाब से नहला कर मार डाला था उस मामले ने बिहार की सियासत में नया भुचा ला दिया था बिहार में पहले भी जंगल राज की दुहाई दी जाती रही थी लेकिन तेजाब कार्ण ने इस पर मुहर लगा दी लेकिन अब इस पूरे मामले में जिस तरीके से सुप्रेम कोर्ट ने एहम फैसला दिया है उसके बाद ये साफ है कि शहबुद्दीन अब शायद जील से बाहर नहीं आएंगे सुप्रेम कोर्ट ने तेजाब से नहला कर चंदा बावो के दो बेटे की हत्या करने के मामले में इस दिवान के डौन और चार बार सांसद रह चुके मुहमद शहबुद्दीन और उनके तीन सहयोगियों को हाई कोर्ट से मिली सजा को बढ़करा रखा है सुमवार को इस मामले की सुनवाई करते वे चेफ जस्टिस रंजन गोगोई की पीट ने महज कुछ मिन्टों के सुनवाई में शहबुद्दीन की याचिका को खारिश कर दिया चेफ जस्टिस गोगोई के धच्चता में पीट इस जगहन हत्याकान पर शक्त दिखी सहबुद्दीन की तरफ से सिनियर वकीलों की टीम ने जैसे ही उनके बचा में कुछ कहना चाहा बेंच ने कहा इन अपीलों में कुछ भी नहीं रखा है और हम हाई कोट के फैसले में हस्तचेप नहीं करेंगे कोट ने बिहासरकार के वकील केशब मोहन से कुछ भी नहीं पूछा और मामले का निप्टारा कर दिया 9 दिसंबर 2015 को स्पेशल कोट में शाहबुद्दीन को उम्र कैद की सजा सुनाई थी पिछले साल 30 अगस्त को पटना हाई कोट ने भी इस फैसले को बढ़करा रखा था दरसल अगस्त में 2014 का ये मामला है जब सिवान में 36 और गिरिश रोशन की एसीर अटेकर हत्या कर दे गई थी इस मामले में निचली अदालत के बाद हाई कोट ने सजा को बढ़करा रखा था जिसके तहर शाहबुद्दीन को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी 2017 में इस फैसलिक खिलाब शाहब बुद्दीन सुप्रीम कोट गए जहाँ पर इस मामले में सुप्रीम कोट ने सुनवाई करते हुए हाई कोट की सजाग पर अपनी मुहर लगा कर रखिये यानि साफ हो गया है कि शहब बुद्दीन अब जेल से बाहर कभी ने निकल पाएंगे जहार तोर पर शहब बुद्दीन बिहार में इस वक्त आरजूदी के निता के तोर पर जाने जाते हैं और उत्तर बिहार के सिवान में शहब बुद्दीन की जो सल्तनत थी उस पर किसी की नज़र या हाट डाले की हमबत नहीं होती थी अभी अभी शहाबुदीन जब भागलपूर जील शे तिहाज शिफ्ट किया गया तो इस बात कारोप लगाया गया कि शहाबुदीन जील के अंदर से अपने ग्याइंग कॉपरेट कर रहे हैं और जाज को प्रभावित कर सकते हैं ऐसे में इन तमाम चीज़ों के बाद उनको तिहाज शिफ्ट किया गया और अब जब सुप्रीम कोट ने इस पूरे मामले पर हाई कोट की फैसले को बढ़का रखा है तो यह साफ हो गया है कि अब शहाबुदीन अपनी पूरी जिन्दगी जील में ही काटेंगे